Hello guys, good morning. तो अभी हमने bank nifty का जो फ्यूचर है दिसंबर का वो शॉर्ट किया है नब्बे क्वांटिटी, और सैंतालीस हज़ार नौ सौ चालीस के आसपास bank nifty अभी ट्रेड कर रहा है। और हमारा कहना यह है कि मार्केट यहाँ से नीचे जा सकता है, इसलिए हमने शॉर्टिंग की है bank nifty के फ्यूचर की। और अभी नौ बज के बत्तीस मिनट का टाइम हो रहा है, तो मार्केट हाल फिलहाल में ओपन हुई है और नीचे bank nifty सैंतालीस आठ सौ के आसपास गया था, वहाँ से रिकवरी आई है। और जो रिकवरी आई है उस रिकवरी में हमने राइज, जैसे ही राइज आया हमने सेल ऑन राइज पे इसको शॉर्ट कर दिया bank nifty के दिसंबर फ्यूचर को, क्योंकि चार्ट के हिसाब से यहाँ से डाउन स्कोप है मार्केट में। तो अभी देखते हैं, बाकी टारगेट्स हमारे हंड्रेड पॉइंट्स कैप्चर करने का फ़िलहाल टारगेट है, और वो कैप्चर, क्योंकि मॉर्निंग का टाइम है तो हम एकदम से ये नहीं सोच सकते कि यहाँ से एकदम से 200-400 पॉइंट नीचे चली आएगी bank nifty, एकदम से ऐसा इतना नहीं सोच सकते, क्योंकि अभी मॉर्निंग का टाइम है तो यहाँ पे वॉलेटिलिटी होती है, तो अप एंड डाउन्स ज़्यादा आते हैं कि नीचे गया फिर ऊपर आया, तो वही है कि नीचे गया बायर ने बायर ज़्यादा हुए फिर ऊपर आ जाएगा, और ऊपर जाएगा तो फिर सेलर्स हावी होते हैं तो नीचे आ जाता है, मतलब प्रॉफिट बुकिंग वगैरह होती है वो सब। तो इसीलिए अभी हम सिर्फ हंड्रेड पॉइंट्स कैप्चर करने का ही अभी फ़िलहाल टारगेट कर रहे हैं यहाँ पे। और अभी पाँच हज़ार का टारगेट, पाँच हज़ार का प्रॉफिट हमारा चल रहा है, और थोड़ा सा और प्रॉफिट लेंगे हम यहाँ से। हंड्रेड पॉइंट्स हमने बोले हैं तो वो कैप्चर करके हम इसको एग्जिट करने का करेंगे बेसिकली। और छः हज़ार का प्रॉफिट अभी चल रहा है और अड़तालीस हज़ार के आसपास हम इसको सेल कर देंगे। तो देखते हैं अभी, अभी अड़तालीस हज़ार पैंतीस पे चल रहा है मार्केट, तो यहाँ से हमारा अड़तालीस हज़ार के आसपास का ही टारगेट रहेगा। और अभी सैंतालीस हज़ार नौ सौ सत्रह पे चल रहा है मार्केट। मार्केट ने डाउन सैंतालीस आठ सौ के आसपास का लो बनाया है bank nifty ने, और उसके बाद एक रिकवरी आई थी और वहाँ से उस रिकवरी में हमने इसको शॉर्ट किया है bank nifty को। तो साढ़े छः हज़ार सात हज़ार का प्रॉफिट हमारा अभी फ़िलहाल चल रहा है और हमारा टारगेट अचीव होने के कगार पे है। तो देखते हैं अभी कितनी देर में हमारा टारगेट अचीव हो जाता है, और क्या पता यहाँ से मूव ना भी अचीव हो, ऐसा भी हो जाता है कई बार, क्योंकि पता नहीं चलता मार्केट का एग्जैक्ट, तो वो चीज़ हो जाती है। बाकी अचीव हो जाना चाहिए टारगेट। अड़तालीस हज़ार पच्चीस पे चल रहा है अभी bank nifty फ्यूचर दिसंबर का। और निफ्टी को देखेंगे तो निफ्टी इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस पे चल रहा है अभी फ़िलहाल। तो bank nifty थोड़ा ज़्यादा वीक है एज़ कंपेयर टू निफ्टी। अब देखो प्रॉफिट हमारा थोड़ा सा कम हो गया, सात हज़ार का प्रॉफिट चल रहा था, वहाँ से पाँच हज़ार पे आ गए हैं, वापस से सात पे आ गए हैं। तो फ्लक्चुएशन काफ़ी रहती है मॉर्निंग में, खासकर जो मार्केट होती है वो वॉलेटाइल रहती है। और अभी विक्स भी चौदह के आसपास चल रहा है, तो उससे भी मार्केट में जो है वॉलेटिलिटी बढ़ेगी, तो उसका भी ख्याल रखना पड़ेगा साथ साथ।
<clears throat> तो इसीलिए हमने अड़तालीस हज़ार का ही टारगेट लगाया है, क्योंकि वहाँ से हमारा टारगेट लाइक हमारा नाइन थाउजेंड टेन थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट बन जाएगा। तो वहाँ से हम उसको एग्ज़िट मारेंगे और उसके बाद दूसरे ट्रेड का वेट करेंगे। कंटिन्यू हम ट्रेड में बने नहीं रह सकते, क्योंकि अभी मार्केट उतना लाइक डाउन साइड दिखा नहीं पा रहा है काफ़ी दिनों से, अप ही अप चल रहा है। तो बुल मार्केट भी कह सकते हो इसको। तो इसमें कंटिन्यू बैठे रहना शॉर्ट पोजीशन बना के वो थोड़ा मुश्किल रहता है। तो यहाँ से अभी थोड़ा सा हमें और चाहिए नीचे मार्केट, ताकि हम अपना प्रॉफिट को बुक कर सकें। बाकी देखते हैं कि क्या होता है, प्रॉफिट होता है या यहाँ से रिवर्स हो जाता है मार्केट, कुछ भी हो सकता है, नोबडी नोज़। बाकी चार्ट्स देख के हम बस एक आइडिया लगाते हैं कि मार्केट कहाँ जाना चाहिए। तो गारंटी मतलब किसी चीज़ की नहीं होती, परफेक्ट कुछ भी नहीं होता। कोई आपको अगर गारंटी अश्योर्ड बोलता है कि मैं आपको हंड्रेड पॉइंट्स गारंटेड कैप्चर करवा के दूंगा, तो वो चीज़ सब फेक है। सब ट्राई कर सकते हैं, पक्का कुछ नहीं होता मार्केट में। तो यहाँ पे अभी बस ये है कि अपने सूझबूझ से ट्रेडिंग करो, तो वहाँ पे चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं आपके प्रॉफिट में रहने के। इट्स ऑल अबाउट लाइक आप कहाँ बाय कर रहे हैं, कहाँ सेल कर रहे हैं, टाइमिंग्स क्या है, ग्रीडी वगैरह तो नहीं है इतने, तो वो सब चीज़ें मैटर करती हैं यार, ये सब चीज़ें ही मैटर करती हैं, यहीं से पैसा बन सकता है। क्योंकि चार्ट्स अपनी जगह सही है, ठीक है, सब कुछ बढ़िया है, क्योंकि इंडिकेटर्स हज़ारों तरह के हैं, आप कौन से इंडिकेटर्स कहाँ लगाओगे, तो वो चीज़ किसी को आज तक पता नहीं चली है, सब अपने इंडिकेटर्स के हिसाब से काम करते हैं। और बाकी ये है कि टेक्निक होनी चाहिए पैसा बनाने की, पेशेंस होने चाहिए, कब ख़रीदना है और कब बेचना है ये आपको पता होना चाहिए, तभी पैसा बन पाएगा। और लालच बिल्कुल साइड कर दो, तभी पैसा बनेगा। और अभी हमारा पाँच हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है अभी फ़िलहाल। <clears throat> देखते हैं अभी कहाँ तक पहुँचता है मार्केट और आज प्रॉफिट होगा या नहीं होगा। अभी प्रॉफिट तो चल ही रहा है, बाकी ये है कि कितना प्रॉफिट होता है वो अभी वक्त बताएगा। और अभी मार्केट जो है सैंतालीस हज़ार नौ सौ पे चल रहा है और bank nifty अड़तालीस हज़ार चालीस पे चल रहा है। तो तकरीबन तकरीबन 200 प्लस पॉइंट का गैप है bank nifty और स्पॉट प्राइस में, फ्यूचर्स में और स्पॉट प्राइस में। तो ये गैप जैसे जैसे एक्सपायरी नज़दीक आएगी ये गैप फिल होता रहता है। तो अभी सात हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है, उम्मीद तो है अभी बस आने वाला है हमारा टारगेट <clears throat> और टारगेट आते ही हम एग्ज़िट कर देंगे। उसके बाद फिर कुछ टाइम बाद दोबारा देखेंगे कि क्या ट्रेड मिल पाएगा। ऑप्शन सेलिंग पे भी नज़र रखेंगे अब हम, क्योंकि विक्स जो है वो चौदह के आसपास चल रहा है, तो कोई ऑप्शन सेलिंग का भी ट्रेड मिलेगा तो लेंगे। और जैसे जैसे विक्स ऊपर जाता रहेगा धीरे धीरे कुछ दिनों में, तो हमें फिर ऑप्शन सेलिंग के भी ट्रेड मिला करेंगे।
तो अब देखना ये है कि टारगेट कितनी देर में अचीव होता है, क्योंकि बहुत क्लोज़ आ गए अब हम। तो यहाँ पे अड़तालीस हज़ार आते ही हम एग्ज़िट कर देंगे। तो आठ हज़ार के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है अभी हमारा। नौ हज़ार का प्रॉफिट अभी आ गया है। एक आध मिनट में हम एग्ज़िट करने वाले हैं, क्योंकि हम एक डिप का वेट करते हैं हमेशा, जैसे हमारी आदत है। अगर कई बार होता है कि जब मार्केट नीचे जाती है तो एक डिप अच्छी मिल जाती है, तो वो डिप में हम एग्ज़िट मार देते हैं। तो नौ हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है, बस हम एग्ज़िट करने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। और अड़तालीस हज़ार पे आ चुका है मार्केट, थोड़ा सा ऊपर है अड़तालीस हज़ार से। बाकी नौ हज़ार का प्रॉफिट अभी हमारा चल रहा है, जो कि सही प्रॉफिट है। और अभी इसको हम एग्ज़िट करने के लिए रेडी हैं। तो यहाँ पे अड़तालीस हज़ार पे ही चल रहा है अभी मार्केट फ़िलहाल। देखते हैं अभी नौ हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है। एक आध मिनट और वेट करके हम इसको एग्ज़िट मारेंगे, क्योंकि <clears throat> यहाँ पे हमारा प्रॉफिट तो आ गया है, टारगेट भी आ गया है, बट वही है कि एक डिप का हम वेट करते हैं। चलो कोई बात नहीं, डिप तो अब क्या आएगा, यहाँ से पहले एग्जिट करते हैं इसको, दोबारा ट्रेड और मिल जाएगा। यहाँ पे 9400 का प्रॉफिट हमारा बन गया है, हमने यहाँ पे बिना सोचे फिर एग्जिट मार दिया है। और क्योंकि दोबारा ट्रेड तो वापस से कोई ना कोई मिल जाएगा, क्योंकि मॉर्निंग का टाइम है, इसके बाद भी ट्रेड हम लेंगे कोई ना कोई डेफिनेटली। तो 9400 का हमने प्रॉफिट अभी बना लिया है, लेकिन ये डे एंड पे पता चलेगा कि ये हम बचा पाते हैं या और इससे और प्रॉफिट ज़्यादा बना पाते हैं, वो डे एंड पे पता चलेगा। क्योंकि जब तक दिन ख़त्म ना हो, क्योंकि कई बार गलत ट्रेड भी हो जाते हैं, उसमें लॉस भी हो जाता है। तो जब तक दिन ख़त्म ना हो तब तक हम बोल नहीं सकते कि आज हमने इतना प्रॉफिट बना लिया है, क्योंकि अभी हम और ट्रेड लेंगे डेफिनेटली पूरा दिन। तो इसीलिए जो भी रहेगा वो तीन थ्री थर्टी पे ही पता चलेगा मार्केट क्लोज होने के बाद कि हमारा कितना प्रॉफिट हुआ है। बाकी अभी देखते हैं कि और ट्रेड क्या मिलते हैं हमें। तो गाइज़ यहाँ पे बारह बज के चालीस मिनट का टाइम हो रहा है। हमने एक bank nifty का सैंतालीस नौ सौ का पुट ऐड कर लिया है। और अगर आप bank nifty का फ्यूचर देखेंगे, दिसंबर फ्यूचर, हमारा सोलह हज़ार का प्रॉफिट दिख रहा है आपको। तो यहाँ पे हमने एक और ट्रेड लिया था दिसंबर फ्यूचर में, जो अभी एग्जिट कर दिया। अगर आप देखेंगे यहाँ पे हमने अड़तालीस हज़ार एक सौ सोलह पे दोबारा से bank nifty के फ्यूचर को शॉर्ट मारा था और अड़तालीस हज़ार चौंतीस रुपये पे कवर कर लिया। तो इसीलिए सुबह हमारा जो प्रॉफिट था bank nifty के फ्यूचर से नौ हज़ार था, अब आपको दिख रहा है सोलह हज़ार। तो टोटल हमारा इसमें सोलह हज़ार का प्रॉफिट हो गया है bank nifty फ्यूचर से। और ये जो ट्रेड एक और लिया है, ये हमने bank nifty का सैंतालीस नौ सौ का पुट बाई कर लिया है, डेढ़ सौ क्वान्टिटी। तो यहाँ भी हमने पुट बाई किया है, इसका मतलब हम यहाँ से कह रहे हैं कि मार्केट अभी नीचे जा सकता है, तो इसलिए हमने पुट बाई किया है। हमारी जो आशंका हमें लग रही है मार्केट नीचे जाने की, तो हमने पुट यहाँ से बाई किया है। और अभी दो सौ सत्ताईस के आसपास चल रहा है, तो टोटल उन्नीस हज़ार का हमारा प्रॉफिट अभी फ़िलहाल चल रहा है। तो अभी देखते हैं जब तक प्रॉफिट बुकिंग नहीं हो जाती डे एंड पे पता चलेगा कि हमने प्रॉफिट कितना बुक किया। अभी जो चल रहा है फ़िलहाल वो अठारह हज़ार चल रहा है। तो देखते हैं यहाँ पे कि कहाँ तक प्रॉफिट हमारा आज बन पाता है, क्योंकि आज मॉर्निंग अच्छी रही है हमारी। पहले नौ हज़ार का प्रॉफिट बुक किया, फिर उसके बाद सात हज़ार और किया, तो टोटल सोलह हज़ार का हमने bank nifty फ्यूचर से ही प्रॉफिट बुक कर लिया। तो दोनों ट्रेड हमारे सही दिशा में गए। हमने दोनों बार शॉर्ट ही किया था bank nifty फ्यूचर को, और दोनों बार हमारी टाइमिंग अच्छी थी और हमने ठीक ठाक पैसा बना लिया। अब देखना ये होगा कि ये जो पैसा बनाया है इसे हम होल्ड कर पाते हैं या नहीं, कहीं ऐसा ना हो कि जो बनाया है वो हाथ से निकल जाए। तो अभी वही वॉच करना होगा। और बाकी ऊपर वाली जो ये वाली ट्रेड अभी रनिंग चल रही है, ट्रेड सैंतालीस नौ सौ पुट की, इसके अंदर हमारा तकरीबन तकरीबन थर्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट लगा है। तो ये आज ज़ीरो नहीं होगी, अगर मार्केट बाई चांस ऊपर भी चला जाता है एकदम से और हम ध्यान नहीं दे पाते, जो भी हो सकता है एक्स वाई जेड रीज़न की वजह से, लेकिन तो फिर भी आज ये ज़ीरो नहीं होगा, आज ये इसमें बस डीके लगेगा, ज़ीरो आज ये नहीं होगा। बा-, बाकी होल्ड करना चाहें अगर हम तो इसको हम वेडनेसडे तक होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि bank nifty की जो एक्सपायरी है वो वेडनेसडे की है और इसमें बड़ा मूव आ भी सकता है पुट साइड में एक दो दिन में, जहाँ तक लग रहा है मुझे। बट देखते हैं अभी क्या सिचुएशन बनती है। और बस होल्ड करने में यही सरदर्दी होती है कि ओवरनाइट जो है रहता है पोजीशन, उसमें थोड़ा माइंड में टेंशन्स रहती हैं। बस यही रहता है कि मतलब माइंड थोड़ा यूएस मार्केट की तरफ जाता है <laughs> और फिर मॉर्निंग में टाइम उठना पड़ता है, देखना पड़ता है, मार्केट को वॉच करना पड़ता है सारे काम छोड़ के, तो वो थोड़ी टेंशन्स रहती हैं। बाकी उम्मीद है कि एक दो दिन में थोड़ा स्लाइड आ सकता है मार्केट में, क्योंकि पेंडिंग है एक स्लाइड काफ़ी टाइम से। और अभी देखते हैं, यहाँ पे हमारा ट्रेड जो है ये वाला चल रहा है जो वो पंद्रह सौ के आसपास का प्रॉफिट दे रहा है। आज ठीक ठाक अठारह हज़ार का प्रॉफिट हमारा चल रहा है। तो देखते हैं कि बना रहेगा ये शाम तक साढ़े तीन बजे तक या नहीं, देखते हैं, या तो इससे ज़्यादा हो या कम हो, देखते हैं जो भी होगा वो थ्री थर्टी पता चल जाएगा, या शायद उससे पहले भी, अगर हम उससे पहले डिसाइड कर लें कि हमें और कोई ट्रेड नहीं लेना तो उससे पहले भी शायद पता चल जाए। तो देखते हैं, वेट एंड वॉच कर रहे हैं। बाकी डेली बेसिस पे प्रॉफिट हमारा हो रहा है अभी ठीक ठाक, और डेली वीडियोस मैं अपलोड कर ही रहा हूँ, और डेली प्रॉफिट जो हो रहा है उसकी प्रॉपर वीडियो डालता ही हूँ। बाकी देखते हैं अभी। तो गाइस एक बज के अड़तालीस मिनट का टाइम हो रहा है और हमने यहाँ पे एक HERO ZERO Trade ऐड कर लिया है। आज मिड कैप निफ्टी की एक्सपायरी है, तो साढ़े सात सौ क्वान्टिटी हमने ऐड की है तीन रुपये पे मिड कैप निफ्टी की, और तीन की हमारी एवरेज है और अभी पाँच के आसपास चल रहा है। तो यहाँ पे अभी हमें प्रॉफिट हो रहा है वैसे तो। और सेकंड थिंग ये है कि जो सैंतालीस नौ सौ का पुट में हम बने हुए थे, वो सैंतालीस नौ सौ का पुट हमने फ्लैट नेट फ्लैट एग्जिट कर दिया है विदाउट प्रॉफिट लॉस। तो अभी बाकी ये देखते हैं कि जो आज हमने मिड कैप निफ्टी का लिया है ये हमें आज प्रॉफिट दे पाएगा या नहीं, क्योंकि देखो विक्स जो है काफ़ी ऊपर आ चुकी है, चौदह के आसपास, चौदह प्लस चल रही है विक्स, और यहाँ से एक डिप की उम्मीद मुझे लग रही है कहीं ना कहीं।
कि आ सकती है। तो देखते हैं, बाकी ज़्यादा हमने इस, इसमें इन्वेस्टमेंट किया नहीं है, तो सिर्फ दो ढाई हज़ार का ही इन्वेस्टमेंट है HERO ZERO Trade में, क्योंकि हम ज़्यादा प्रॉफिट, हमारा जो प्रॉफिट बन चुका है हम उसे खोना नहीं चाहते हैं। अब अगर इसमें से लॉस भी होगा तो ज़्यादा नहीं होगा, थोड़ा बहुत ही जाएगा, फिर भी हम प्रॉफिट में ही रहेंगे। तो अभी फ़िलहाल पोजीशन यही है हमारी, लास्ट पोजीशन अभी ये जो चल रही है आपके सामने है। इसके बाद हमारा कोई ट्रेड हम लेंगे नहीं, क्योंकि यही पोजीशन में हम एंड तक वेट करने वाले हैं, क्योंकि पुट साइड हमने पोजीशन बना ली है और हमारा यही आज पॉइंट ऑफ व्यू है कि मार्केट नीचे एकदम से जा सकता है, तो इसलिए हमने पुट साइड पोजीशन बना ली है। तो अब बस वेट एंड वॉच रहेगा, देखना ये होगा कि ये पोजीशन हमें प्रॉफिट आज देगी या नहीं देगी। तो मिड कैप निफ्टी की एक्सपायरी है और HERO ZERO Trade हम डेली बेसिस पे लेते ही हैं एक ना एक, तो आज भी हमने HERO ZERO Trade ले लिया है। बाकी अभी भी प्रॉफिट में चल रहे हैं ओवरऑल HERO ZERO Trade में, बट हमारी क्वांटिटी हमने उस पर्पज़ से नहीं ली है कि हम हंड्रेड पर्पस, हंड्रेड परसेंट में बुक करें। हमने क्वांटिटी हमने कम ली है क्योंकि हम ज़्यादा लंबा खेलना चाह रहे हैं। अगर लंबा जाएगा तो हमें प्रॉफिट होगा, अगर हम उस पर्पज़ से लेते हैं जैसे हंड्रेड परसेंट, देखो ना सिचुएशन होती है, आपको किस हिसाब से आप कब बाय कर रहे हैं आपके माइंड में आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने जो बाइंग किया है ये हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट के लिए नहीं किया है। बाकी देखते हैं अभी कितना होगा क्या होगा। तो यहाँ पे अभी सिचुएशन ये है कि हमारा हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट तो हो रहा है, बट हम यहाँ से इसमें एग्जिट नहीं ले रहे, तो क्योंकि हमारा टारगेट थोड़ा ऊपर का है। तो ये वाला ट्रेड हमने हंड्रेड परसेंट टारगेट सोच के नहीं लिया है, हमारा कम से कम टू थ्री टाइम्स का टारगेट कम से कम रहेगा यहाँ पे। देखते हैं बाकी अचीव होता है या नहीं होता, नहीं तो वेट करेंगे, क्योंकि मार्केट में कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि तीन बजे के आसपास एक डिप आ सकता है, तो इसलिए मैं बस इस इसमें वेट कर रहा हूँ, जबकि मुझे हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन मैंने ये जो ट्रेड है हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट के लिए नहीं लिया है, फिर मैं आपको बता रहा हूँ। और अगर हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट के लिए लेता तो थोड़ा मैं ज़्यादा इन्वेस्ट करता इसमें। और अभी हम वेट करेंगे, तकरीबन तकरीबन दस बारह के ऊपर जाएगा, फिर हम वहाँ पे एग्जिट करने का विचार करेंगे। अभी हम वेट करेंगे इसको। और अभी सत्रह हज़ार का हमारा प्रॉफिट चल रहा है फ़िलहाल, बट फिर भी हम स्टिल वेट करना चाह रहे हैं और देखते हैं अभी कि कहाँ तक पहुँचता है, क्या होता है आज मार्केट में। तीन बजे के आसपास आ सकता है एक डिप, पैनिक डिप, तो देखते हैं आएगा नहीं आएगा, बाकी वेट एंड वॉच। और अभी मिड कैप जो मिड, मिड कैप निफ्टी है वो चल रही है दस हज़ार तीन सौ के आसपास। और अगर आप तीन सौ पुट और तीन सौ कॉल को देखेंगे तो कॉल थोड़ी ज़्यादा चल रही है, जबकि पुट को होना चाहिए इस टाइम छः सात रुपये पे। तो ये जो प्राइस का डिफरेंस है ना, ये दिक्कत देता है। और अगर प्राइस का डिफरेंस ना हो तो अभी हमारा अच्छा खासा प्रॉफिट चल रहा होता। तो अभी यहाँ पे देखेंगे आठ रुपये का हाई बनाया है, यहाँ पे ग्यारह रुपये का हाई भी बनाया है।
तो ये चीज़ है कि दिक्कत यहाँ पे आ जाती है कि प्राइजेस मैच नहीं करते। यहाँ पे पुट के प्राइजेस को ज़्यादा होना चाहिए और कॉल के प्राइस को कम होना चाहिए। जो स्ट्राइक प्राइस अगर आप दस तीन सौ की देखेंगे पुट और कॉल की तो, बट यहाँ पे उल्टा चल रहा है क्योंकि स्पॉट चल रहा है तीन सौ से नीचे, तो जाहिर सी बात है पुट को ऊपर होना चाहिए, बट नहीं है पुट ऊपर। तो यहाँ पे मैनिपुलेशन काफ़ी चलती रहती है <laughs> जो कि समझ से बाहर है थोड़ी। तो यहाँ पे देखते हैं अभी बाकी क्या मिलता है हमें आज, इससे कुछ फ़ायदा होता है या नहीं होता। एक पैनिक डिप जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो पैनिक डिप आता है या नहीं आता है। एक स्टीप फॉल का वेट का हम कर रहे हैं यहाँ पे, ज़्यादा नहीं चालीस पचास पॉइंट का फॉल आ जाए <laughs> एकदम से तो वहाँ पे हमारा बढ़िया हो जाएगा। बाकी देखते हैं, वेट एंड वॉच। और कभी भी हम यही करते हैं कि प्रॉफिट अगर हमारा ठीक ठाक हो जाता है तो हम लास्ट वाला ट्रेड ज़्यादा हैवी नहीं लेते हैं, उसमें अपने प्रॉफिट में से ही थोड़ा बहुत इन्वेस्ट कर देते हैं ताकि हमारा प्रॉफिट जो हमने सिक्योर किया है वो जाए ना, क्योंकि हमें कल फिर ट्रेड लेना है, डेली ट्रेड लेना होता है। तो पॉजिटिव नोट के साथ हम कल स्टार्ट करेंगे अगेन। अगर आज हमारा पॉजिटिव बंद होगा यहाँ से, चलो हमने दो हज़ार और लगा दिया, मान लो हमारा चौदह हज़ार रह गया आज डे एंड में, ये ज़ीरो हो गया जो हमने अभी ट्रेड लिया हुआ है, तब भी हम प्रॉफिट में बंद करेंगे चौदह हज़ार के, जो एक अच्छा प्रॉफिट है। और उसमें हमारा ये रहेगा कि पॉजिटिव नोट पे क्लोज़ करेंगे तो कल मॉर्निंग में एक अलग से एनर्जी भी रहती है कि हाँ चलो कल भी अच्छा प्रॉफिट हुआ था। तो इसलिए डेली प्रॉफिट बुक करने की आदत डाल लो तो वो ज़्यादा बेस्ट है। एक प्रॉफिट बड़ा प्रॉफिट बनाने की बजाय मेरी स, मेरा सजेशन यही रहेगा कि छोटे छोटे प्रॉफिट्स भी अगर आपको डेली हो रहे हैं तो वो ज़्यादा बेस्ट है। एक अगर प्रॉफिट आपको बड़ा हो लेना चाह रहे हो आप और वो आपको नहीं मिल पा रहा और डेली उसके चक्कर में लॉस हो रहा है तो वो चीज़ बिल्कुल सही नहीं है। और जिस दिन वो प्रॉफिट आना होगा ना, जैकपॉट वाला जिसे आप कहते हैं जैकपॉट, वो अगर आना भी होगा तो हो सकता है कि उस दिन आप पहले ही एग्जिट कर दो, तो वो नहीं पता होता कि प्रॉफिट कब आएगा जैकपॉट वाला। तो इसीलिए अगर आपको ठीक ठाक प्रॉफिट हो रहा है तो आप एग्जिट कर सकते हैं। मतलब उस हिसाब से खेलो कि आपकी प्लानिंग क्या है, ट्रेड आप जिस हिसाब से ले रहे हो, जिस प्लानिंग पे, उस प्लानिंग को एग्जीक्यूट करो, उस प्लानिंग को चेंज मत कर दो कि मतलब चलो यार इतना हो रहा है अभी और आ सकता है, और आ सकता है, और आ सकता है। तो वही है कि जिस पर्पज़ से आपने ट्रेड लिया वो पर्पस सॉल्व हो रहा है तो बस वहाँ पे एग्ज़िट करना ज़रूरी है। तो देखते हैं अभी यहाँ पे दस हज़ार दो सौ छियानवे रुपये पे चल रहा है net mid cap Nifty, mid select Nifty. और बाकी देखते हैं कहाँ जाता है। bank nifty अपना वही पॉइंट साठ परसेंट डाउन है, more than half percent down. और हमारा यहाँ पे अभी भी पुट साइड को ज़्यादा होना चाहिए था और कॉल साइड की स्ट्राइक को कम होना चाहिए था, बट उल्टा चल रहा है अभी स्टिल फिल फ़िलहाल। तो देखते हैं कि यहाँ पे ये ठीक होता है या नहीं होता। ठीक होगा तो हमें अच्छा खासा प्रॉफिट देगा और एक डिप भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ अभी तीन बजे के आसपास। अगर वो आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो फिर देखते हैं फिर क्या होता है, कहाँ एग्जिट करते हैं। बाकी <clears throat> अभी मेरा वही है कि स्टॉप लॉस जो मैं माइंड में लगा के चल रहा हूँ वो अपना एवरेज का ही लगा के चल रहा हूँ, बाइंग प्राइस का। अगर इनकेस बाइंग प्राइस आएगा तीन बजे के बाद लगाऊंगा, अभी नहीं, अभी माइंड में नहीं लगा रहा, तीन बजे के बाद लगाऊंगा क्योंकि तीन बजे तक मैं वेट कर रहा हूँ एक डिप का। तो तीन बजे के बाद अगर लाइक मेरा बाइंग प्राइस भी आता है तो वहाँ से मैं एग्जिट कर दूँगा। और अभी फ़िलहाल मैं वेट कर रहा हूँ एक डिप का, डिप आएगा तो प्रीमियम बढ़ेगा, प्रीमियम शूट करेगा तो हमें फ़ायदा होगा। सिंपल सिंपल सी कहानी है, क्यों ज़्यादा उलझना इसमें। छः रुपये पे आ गया है, ठीक ठाक प्रॉफिट दे रहा है, डबल हो गया है हमारे प्राइस, बट वेट कर रहे हैं, कोई बात नहीं, ज़्यादा हमने लगाया नहीं है, ज़्यादा लगाया होता तो एग्जिट कर देते। आठ पे भी आ चुका है गाइस, आठ पे आ चुका है, बीस हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है। बट वही है कि देखो देखो डिप आ रहा है तो एक डिप बनता है यार, एक डिप यहाँ से आ जाए, बीस तीस पॉइंट का भी आ जाएगा तो मज़ा सा आ जाएगा फिर तो। बाकी देखते हैं क्या होता है। प्रॉफिट एकदम डबल हो जाए तो और मज़ा ही आएगा। बीस हज़ार चल रहा है, चालीस हो गया तो मज़ा क्यों नहीं आएगा, बिल्कुल मज़ा आएगा। अभी वेट कर रहे हैं हम एक डिप का, देखो देखो क्या होता है, आएगा नहीं आएगा। <clears throat> दो सौ पचानवे पे चल रहा है, दस दो सौ पचानवे पे मिड सिलेक्ट, और छः चालीस छः तीस पे चल रहा है हमारा दस तीन सौ का पुट। देखते हैं अभी यहाँ पे हमने आठ नौ पे आया था, हमने नहीं प्रॉफिट बुक किया वहाँ पे, क्योंकि थोड़ा बहुत रिस्क तो कभी-कभी लेना भी पड़ता है यार। ज़्यादा बड़े अमाउंट से नहीं ले रहा मैं, थोड़े से अमाउंट से ले रहा हूँ। वहाँ पे मेरे को थ्री टाइम्स मिल रहा था, नौ पे आया था तो, बट फिर भी मैंने वहाँ पे नहीं एग्जिट किया। तो यहाँ पे अभी वेट करने का ही टाइम है और मैं वेट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देखते हैं कि मेरा वेट करना कितना हद तक सही रहता है या नहीं रहता। सही रहेगा तो भी ठीक, नहीं रहेगा तो भी ठीक, क्योंकि फ़ैसला हमारा ही है। तो इस पे विचार क्या करना अब, जब ले लिया फ़ैसला तो। और ज़्यादा बड़ा अमाउंट भी नहीं है ना, पॉइंट ही है। ज़्यादा मोटा होता तो फिर देखते कुछ। अपनी पोजीशन साइजिंग हमने उस हिसाब से कंट्रोल रखी हुई है कि हम लंबा ले सकें, लंबा जा सके तो हम उसका वेट कर सकें। अगर यही पोजीशन साइजिंग हमारी यहाँ पे तीन चार गुना होती यहाँ से, तो फिर तो फ्लक्चुएशन बहुत होती, फिर तो शायद हम नौ क्या छः पे भी एग्जिट कर देते हंड्रेड परसेंट पे। तो वो सिचुएशन टू सिचुएशन डिपेंड करता है आपकी पोजीशन साइजिंग, इसलिए आपको पता होनी चाहिए कि कितने तक आप झेल सकते हैं, कितना लॉस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं और कहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगाना है, कहाँ एग्जिट करना है, वो सब चीज़ें पता होनी चाहिए। इवन HERO ZERO Trade भी है तो उसमें भी आपको पता होना चाहिए क्या आप कितना बाय कर रहे हो। हाँ, मैक्स उसमें फिक्स होता है लॉस, आपने जितने बाइंग किया वो आपका इन्वेस्टमेंट वैल्यू का मैक्सिमम लॉस होता है, बट उसमें आपको पता होना चाहिए आप बाई जितना कर रहे हो और एग्ज़िट कहाँ करना है, कितना बाय करना है, एग्ज़िट कहाँ करना है, वो चीज़ आपको पता होनी चाहिए जितना आप झेल पाओ। तो पाँच छः के आसपास ही चल रहा है हमारा। उन्नीस हज़ार का प्रॉफिट हमारा अच्छा खासा मिल रहा है हमें, जो कि हमारे डिस्प्ले में दिख रहा है। बट अभी हम थोड़ा सा और इंतज़ार करना पसंद कर रहे हैं। टू फिफ्टी नाइन हो चुके हैं यहाँ पे, एक आध एक दो मिनट और, उसके बाद हम स्टॉप लॉस लगा लेंगे अपना तीन रुपये का, हमारी बाइंग प्राइस का, वो आते ही हम एग्ज़िट मार देंगे। तो देखते हैं अभी यहाँ पे एक दो मिनट में आता है कुछ या नहीं आता। डिप आएगा तो प्रीमियम शूट करेगा हमारे पुट का अच्छा खासा, नहीं आएगा तो फिर कोई इशू नहीं है, अपने प्राइस पे निकल जाएंगे हम, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, प्रॉफिट तो सिक्योर करके ही जाएंगे। और देखते हैं अभी दस दस हज़ार दो सौ इक्यानवे पे चल रहा है मिड कैप निफ्टी मिड, लेकिन उसमें फिर भी सात रुपये पे चल रहा है हमारा पुट, जबकि पुट को कम से कम भी दस ग्यारह रुपये पे होना चाहिए था। बहुत नाइंसाफ़ी चल रही है यहाँ पे। ऑप्शन बाइंग के लिए तो बड़ी दिक्कत चलती है यहाँ पे। हम्म, देखते हैं अभी। आजा भाई आजा, थोड़ा सा डिप तो आजा, बीस दस पंद्रह बीस पॉइंट का डिप आजा, <laughs> उतना ही काफ़ी हमारे लिए आज के लिए। आधा तो हमारा बन चुका है, आधा और बन जाएगा, बात हो जाएगी पूरी फिर। छः रुपये अस्सी पैसे पे चल रहा है हमारा। फोकस फोकस, अब तो फोकस क्या क्या ही करना, अब तो बस वेट एंड वॉच ही करना है, अदरवाइज़ एग्जिट करना है। प्रॉफिट आया तो प्रॉफिट बुक करना है, नहीं आया तो हमारा रेट हमने लगा ही दिया अब तीन रुपये, तीन रुपये पे आया तो स्टॉप लॉस हमने लगा रखा है, एग्जिट हो जाएगा, माइंड में हमने सेट कर लिया है। तो नौ रुपये पे गाइस आ चुका है, नौ रुपये पे अच्छा खासा आ गया था, बट हम थोड़ा सा और एक्सपेक्टेशन यहाँ से कर रहे हैं एक टिप की, जो कि तीन बजे आ जाना चाहिए था, बट तीन बज चुके हैं, ऊपर हो चुका है थोड़ा टाइम, आठ पचपन पे चल रहा है। क्या करें, यहाँ से एग्जिट करें क्योंकि डिप तो आया नहीं तीन बजे तक, या आज वेट कर लें क्योंकि बाद में गिला शिकवा रह जाएगा अगर एग्जिट कर दिया और फिर आ गया तो वो भी एक गिला शिकवा अच्छा खासा रह जाएगा कि हमारे एग्जिट करते ही मार्केट में डिप आया और प्री पुट के प्रीमियम ऊपर चले गए और हम वहीं के वहीं रह गए। तो कर लेते हैं वेट थोड़ा सा और, ज़्यादा कुछ लगाया नहीं है, ज़्यादा कुछ पाने को ज़्यादा कुछ खोने को है नहीं। तीन रुपये का स्टॉप लॉस लगा ही रखा है, हमारा जो प्रॉफिट है एटलीस्ट वो नहीं जाएगा, हमने तीन का स्टॉप लॉस तो लगा ही दिया है, क्योंकि तीन तक आ गया तो फिर तो समझ लो ऊपर नहीं जा पाएगा, इसलिए हमने तीन का स्टॉप लॉस लगा दिया है, अपने माइंड में लगाया है, यहाँ पे नहीं लगाया, कहोगे तो यहाँ लगा दूंगा, बट माइंड में लगाओ या यहाँ लगाओ तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं एक्टिवली मैनेज कर रहा हूँ ट्रेड को, तो माइंड में लगा लिया है वही काफ़ी है। और तीन पे आते ही एग्जिट मार देंगे।
बाकी यहाँ पे सात रुपये पे चल रहा है, क्या करें क्या करें, एग्जिट मारें, क्या किया जाए या वेट कर लें। आज चांस ले लें वेट करने का, हंड्रेड परसेंट देखो प्रॉफिट तो हो ही रहा है, बट चांस लेने में ही समझदारी लग रही है अभी फ़िलहाल। तो दिल की बात भी सुन लेते हैं, वेट कर लेते हैं, क्या पता आज कुछ दिल अच्छा कह रहा हो तो हो सकता है कुछ बड़ा हाथ लग जाए। बाकी तीन बज के दो मिनट हो गए हैं, तो देखते हैं दो चार मिनट हरकत देखते हैं आज हरकत क्या होती है मिड कैप निफ्टी की। और एक्सपायरी तो है ही आज, तो बूम होगा नहीं होगा पुट साइड तो वो देखना पड़ेगा। अब देखते हैं। छः रुपये पे चल रहा है अभी, नीचे आता हुआ नज़र आ रहा है। ये तो ये तो गड़बड़ा गया है माहौल, अब तो दिक्कत सी लग रही है इसमें। चार रुपये पे आ गया है, बावला हो गया ये, अब दिक्कत हो रही है इसमें। चार रुपये पे आ गया हमारा दस तीन सौ पुट, ये तो हाथ से निकल गया। एग्ज़िट करने का मौका आ गया, एग्ज़िट करने का टाइम आ गया, तीन बीस पे आ गया, दो पचानवे पे, तो कर देते हैं फिर, तीन पे तो आ ही गया है, मार देते हैं इसको एग्ज़िट। कुछ बचा नहीं है अब इसमें, जैसे मैंने कहा था कि तीन पे आ जाएगा, उसके बाद ऊपर जाने के चांसेस कम हो जाएंगे। चार पे आ गया ये, चार चार पे चल रहा है। अब तीन पे आते ही एग्जिट मार देंगे, अगर तीन पे आया, तीन से नीचे आया, जैसे ही तीन से नीचे दिखते ही हम इसको कर देंगे एग्जिट, वेट नहीं करेंगे फिर। चार पे चल रहा है, चार पे देखते हैं अभी स्टॉप लॉस हिट होने ही वाला है, हो जाएगा आज हमारा स्टॉप लॉस हिट। अब स्टॉप लॉस हिट हो रहे, ऊपर आ गया है तो पाँच रुपये पे आ गया। फ्लक्चुएशन बहुत हो रही है, बहुत ज़्यादा मार्केट में काफ़ी फ्लक्चुएशन है, ऐसे कैसे चलेगा। पाँच पैंतीस पे चल रहा है, पाँच पे आ गया है वापस से, पर स्टॉप लॉस तीन का है तो इसलिए वेट कर रहे हैं। पाँच पे भी एग्जिट कर सकते हैं, बट अभी तीन का स्टॉप लॉस है तो इसलिए हम वेट कर रहे हैं अभी थोड़ा सा। टारगेट हमारा ऊपर का है, पॉइंट ये है। आज सिचुएशन थोड़ी अलग है। विक्स को देखते हुए मैं होल्ड कर रहा हूँ, बाकी बात ये है विक्स चौदह प्लस चल रहा है तो उसको देखते हुए मैं होल्ड कर रहा हूँ। विक्स आज छः परसेंट बढ़ा हुआ है, छः सात परसेंट, तो इसलिए मेरे को लग रहा है कि कहीं ना कहीं एक डिप आ सकता है मार्केट में ठीक ठाक, तो उस डिप के इंतज़ार में हम बैठे हुए हैं। बाकी ऐसा काम करने में मज़ा तो नहीं आता, अगर नीचे चला जाएगा तो कोई फ़ायदा नहीं है। अच्छा खासा हमारा आ रहा था प्राइस, बाकी बस आज थोड़ा अलग डे था विक्स के हिसाब से, तो इसलिए हम थोड़ा आज अलग तरीके से HERO ZERO Trade हमने प्ले किया है।
और वैसे हमारा डेली जो प्ले होता है हीरो ज़ीरो का, वो मोस्टली हंड्रेड परसेंट का होता है। जितना लगाया उतना आया, चलो जी टाटा बाय बाय। हमारा डेली वैसा हिसाब किताब रहता है और वो सही भी लगता है हमें। इस, इसमें इतनी देर बैठना भी पड़ गया और आज शायद, आज अभी तक की मेरी ये सबसे लंबी वीडियो बनी होगी, अभी तक की सबसे लंबी वीडियो यही है। कर दिया भाई एग्ज़िट, तीन रुपये पे दिखते ही एग्ज़िट कर दिया। और देखो अब दो साठ पे आ गया, दो पैंतालीस, दो तीस पे आ गया, दो बीस पे। चलो हमने तो कर दिया एग्ज़िट, तीन पे दिखते ही दो से भी नीचे आ गया, तो अपना काम तो हो गया। और यहाँ पे सोलह हज़ार सात सौ बानवे रुपये का प्रॉफिट हुआ है, कुछ कटेगी ब्रोकरेज, बाकी सारा हमारी जेब में। तो आज प्रॉफिट सही हो गया, बढ़िया हो गया। आप लोगों का क्या रहा प्रॉफिट लॉस जो भी कमेंट करना। Thank you so much.